Hello everyone, welcome back. मैं हूं Gourav Kabra, आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं एक brand new episode of our series. हम लोग JOURNEY OF AN INVESTOR की सीरीज में हैं और लगभग अब हमें 12 हफ्ते हो चुके हैं अपनी इस जर्नी में। हमने कई सारी चीज़ें यहाँ सीखी हैं और उसके बेसिस पे मॉडल पोर्टफोलियो को कुछ कामयाब बनाने की चेष्टा यहाँ पे की है। I know अब मार्केट एक करेक्शन मोड में है एंड पिछले हफ्ते की गिरावट ने लगभग सारे शेयर्स में अफलातून गिरावट की है। ऐसे में मॉडल पोर्टफोलियो हमारा भी थोड़ा नुकसान में ज़रूर है, लेकिन फिर भी इतना भी नुकसान में नहीं है, thanks to our risk management practices. But मेरे ख्याल से तीन हफ्ते या तीन हफ्ते तो नहीं, बारह हफ्ते एक्चुअली तीन महीने बीत चुके हैं अब लगभग, और ऐसे में दिस इज हाई टाइम कि एक क्वार्टर कंप्लीट होने पे मेरे सारे स्टेक होल्डर्स मुझे एक फीडबैक दें। देखिए, आज के वीडियो के लिए मेरा स्पेशल रिक्वेस्ट है, आप आमतौर पे करें ना करें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपकी खुद की राय है, बट अगर आप इस सीरीज से रेगुलरली एसोसिएटेड हैं तो इस क्वार्टर के कंप्लीट होने पे आपको कम से कम अपनी राय देनी चाहिए कि आपको ये सीरीज कैसी लग रही है और आप क्या नई-नई चीज़ें यहाँ पे देखना चाहोगे। अगर आप चाहते हैं कि कुछ नई डिस्कवरीज आप करवाना चाहते हो और जो मुझे, मुझे भी लगे कि फिजिबल है ऑन अ वीकली बेसिस आप सबको शो करना, मैं उन सारे सेगमेंट्स को यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा। सो आई थिंक अब यहाँ से आपको एक कंस्ट्रक्टिव फीडबैक की रिक्वायरमेंट है, आपको क्या मुझे रिक्वायरमेंट है और आप सबसे मैं ये मांग रहा हूँ। सो, जो लोग भी यहाँ पे रेगुलर हैं, आप सब जन जानते हैं जिनको मैं बात कर रहा हूँ, आप सब जन जानते हैं कि हाँ आप रेगुलर हो और आपको यहाँ पे एज ए कम्युनिटी थोड़ा यहाँ कंट्रीब्यूट करना चाहिए। सो, आज के इस वीडियो में मेरा एक जनरस अपील है कि ज़रूर से COMMENT कीजिएगा आपकी जो भी रिक्वायरमेंट्स है या सुझाव है और हम उस पर काम करेंगे। चलिए आज के इस एपिसोड को शुरू करते हैं। आज एपिसोड नंबर 13, 24 जनवरी आज की डेट है और तीन सेगमेंट्स पे हम लोग आज बात करने वाले हैं। सेगमेंट नंबर 1 जिसमें मैं आपको बताऊंगा निफ्टी, बैंक निफ्टी की क्या हलचल हुई पिछले एक हफ्ते में। इसके अलावा सेकंड सेगमेंट नंबर 2 में हम लोग अपने मॉडल पोर्टफोलियो की बात करेंगे। थर्ड सेगमेंट में मैं आपके जितने भी टॉप कमेंट्स हैं उन पर रिप्लाईज करूंगा, आपके सवालों के जवाब दूंगा और सब सारी डिस्कशन करूंगा। इसके अलावा हमारा जो फोर्थ सेगमेंट आमतौर पे होता है स्टॉक्स पर चर्चा, उस पे हमने इस हफ्ते एक डिटेल्ड वीडियो बनाया था। अगर आपने वो मिस कर दिया था तो आई बटन में फिलहाल फ्लैश हो रहा है, आप आराम से उस वीडियो को इस वीडियो को कंप्लीट करने के बाद देख सकते हैं। ठीक है, सो जरूर से मिस मत कीजिएगा। सात अमेजिंग स्टॉक्स पे हमने अपनी स्टॉक पर चर्चा पेश की थी आपके सामने, लगभग आधे घंटे का वीडियो है, फास्ट फॉरवर्ड करके देखेंगे तो कंप्लीट हो जाएगा बहुत जल्द। सो जरूर से वो वीडियो जरूर देखिएगा। ठीक है, चलिए अभी शुरुआत करते हैं अपने सेगमेंट नंबर 1 से। और निफ्टी का क्या कहना सर, पिछले पांच दिनों में निफ्टी ने तीन नेगेटिव क्लोजिंग दी, दो positive closing and weekly basis पे एक नेगेटिव क्लोजिंग। इस चीज को लेकर के हम तरस गए थे, हमारे पास अपॉर्चुनिटीज ही नहीं थी इन्वेस्ट करने को एंड हम आमतौर पे एक अच्छे हैवी कैश के साथ बैठे थे। आपको याद होगा पिछले हफ्ते तक हम लगभग 2 लाख रुपए के कैश के साथ बैठे थे और इस हफ्ते हमने उसमें से पचास साठ हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट कर डाली। जी हाँ, इतनी इन्वेस्टमेंट हो चुकी है। सो यस, हमारा जो कैश था हमारे हाथ में वो इस गिरावट में हमारे काम आया। We have deployed some of our cash and आगे कोई अपॉर्चुनिटीज आएंगी तो हम और भी इन्वेस्ट करेंगे। जस्ट बिकॉज यहाँ देखो हमें फायदा हो रहा है क्योंकि हमने कैश हाथ में रखा था तो मार्केट में जब हल्की फुल्की गिरावट आई हमें मौके मिले, हमने एंटर किया फटाक से without even wasting a little bit of time. ये सब इसलिए भी संभव हुआ क्योंकि आप खुद भी जानते हैं पिछले हफ्ते मैंने सबसे ज्यादा स्टॉक्स के, अ, एक तरह से कह सकते हैं लिस्ट बताई थी कि ये मेरे प्रोस्पेक्ट्स हैं और इनको मैं बाई करना चाहता हूँ। अब आप रिलेट भी कर सकते हैं, मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था कि मार्केट अब मौके देगा जरूर, और खास करके फार्मा में बहुत सारे मौके नजर आ रहे थे। सो इसलिए मैंने पिछले दिन जो पिछले हफ्ते जो सात स्टॉक्स आपको रिकमेंड किए थे उसमें से चार फार्मा थे एंड फार्मा में जबरदस्त करेक्शन हुई और उसमें से एक्चुअली दो हमारे बाई पॉइंट पे मिल रहे थे हमें, और मैंने पिछले हफ्ते उसे मॉडल पोर्टफोलियो में इंक्लूड कर लिया। सो आज वो कहाँ है, किस पोजिशन पे है, उसके ऊपर मैं चर्चा करेंगे सेगमेंट नंबर टू में। बट अभी सेगमेंट नंबर वन में निफ्टी की चर्चा देख लेते हैं। Nifty overall minus point four three percent पे वीकली बेसिस पे क्लोज हुआ। आई एम हाईली सेटिस्फाइड कि मार्केट थोड़ा सा करेक्शन दे रहा है, खास करके जब मार्केट पचास हजार को क्रॉस करके आया, मैं सेंसेक्स की बात कर रहा हूं, एक हाई को टच करके आया और उसके बाद में मार्केट अगर थोड़ा सा करेक्शन हुआ तो definitely it's a good point to enter and हम हिचक नहीं रहे हैं। We have entered into some stocks, देखते हैं क्या क्या है। इसके अलावा बैंक निफ्टी भी देखें तो यहाँ पे जबरदस्त गिरावट हुई, थ्री परसेंट के आसपास में बैंक निफ्टी ओवरऑल टूटा है, तीन भी नहीं सवा तीन परसेंट बोल सकते हैं। तीन दिन गिरावट आई और खास करके फ्राइडे वाली गिरावट तो भाई देखने लायक थी। सो ऐसे में बैंक्स एंड फाइनेंशियल्स में भी एंट्री एक बन सकती है, मे बी इसके बारे में हम डिस्कशंस करेंगे। आते हैं अपने सेगमेंट नंबर टू में, मॉडल पोर्टफोलियो में। हमेशा की तरह रूल्स आपके सामने ये रहे कि सर हमने पांच लाख रुपए से स्टार्ट किया था लगभग तीन महीने पहले और एक जनवरी को हमारे पास एक लाख रुपए इसमें और आया था। सो हमारे पास टोटल अब छह लाख रुपए का पोर्टफोलियो है जिसे हम मैनेज कर रहे हैं। अगला एक लाख आएगा फर्स्ट ऑफ अप्रैल को, तब तक हमारे पास जितने पैसे हैं उतने से ही काम चलाना है। बात बाकी जितने भी स्टॉक्स हम यहाँ पे बात करते हैं उनमें कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, मैं बाइंग सेलिंग नहीं करवा रहा, मैं सिर्फ आपको अपनी राय बता रहा हूं और उस राय के थ्रू शायद आप कुछ सीख रहे हो, इस जर्नी में आप थोड़े वाइज बन रहे हो। सो एक वाइज इन्वेस्टर बनना है तो इस सीरीज का आप पूरा फायदा उठाएं। हर संडे आपका थोड़ा समय लेता हूं, लेकिन आई होप आपको पूरे वीक का जो भी ज्ञान है वो मिलता है एंड उससे आप ग्रो कर रहे हो। सो अभी के लिए ये है अपनी सारी हिसाब किताब और ऑब्वियसली जैसे कि हमारी एकेडमिक डिस्कशन होती है, कोई बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, इसलिए कॉशन मोड एक्टिवेटेड है एंड अब यहां से जितनी भी बातें होंगी वो सिर्फ एकेडमिक पर्पस के लिए होंगी। चलिए आते हैं सीधे पहले मॉडल पोर्टफोलियो में। मॉडल पोर्टफोलियो अगर आप देखेंगे तो हमारा सर अब कैश जो हम इतने टाइम से लेकर के रखे थे वो धीरे धीरे खत्म हो रहा है। 194 के आसपास का कुछ कैश था, now we have 135, so definitely we have deployed a good amount of capital here. हमने इससे दो चीजें खरीदी थी, आपको नीचे से थर्ड एंड नीचे से सेकंड नजर आ रही है, अबॉट इंडिया एंड अस्ट्राजेनेका फार्मा, दोनों ही फार्मास्यूटिकल की कंपनीज हैं और दोनों में हमने मिला करके लगभग लगभग तीस हजार रुपए और तीस हजार रुपए यानी कि लगभग लगभग साठ हजार रुपए यहाँ पे इन्वेस्ट कर दिए। अब ऐसे में हमारे पास में एक पैंतीस अभी भी कैश पड़ा है, so definitely there are lot more opportunities being available. जैसे कि मैंने पर्सनली अपने ही पोर्टफोलियो में अस्ट्राजेनेका फार्मा, अबॉट इंडिया, बायोकॉन सारे फार्मास्यूटिकल खरीदे हैं, ये मैंने अपने पर्सनल पोर्टफोलियो में भी किया है। और सिंस मैं ये सारी बातें आपको पिछले हफ्ते पहले भी बोल के गया था, सो ऑब्वियसली यहाँ पे कोई भी फ्रंट रनिंग वगैरह कुछ नहीं हो रही, आपको पहले से बताया था ये दो खरीदेंगे और हमने एक्चुअल में खरीदे हैं इसको।
एक्चुअल में इन द सेंस मैंने खुद ने भी खरीदे हैं और मॉडल पोर्टफोलियो में भी ये शामिल है। अब यहाँ पे हमारा कैश डेफिनेटली कम हो गया है, बट इतना भी कम नहीं है कि हम डरें। हमारे पास 20% से ज्यादा अभी भी कैश है, which makes a good comfort area जहां पे हम और भी एक्विजिशंस कर सकते हैं अगर मार्केट और करेक्ट करे तो। बट यस, हड़बड़ नहीं मचाएंगे खरीदने में, थोड़ा सा होल्ड करेंगे अभी के लिए। जीएमएम पाउडर भाई बढ़ के घट गया और वापस हम उसी लेवल पे पहुंच गए जहां पे हमने इन्वेस्ट किया। अच्छी बात यह कि हमें कम से कम नुकसान नहीं हो रहा, सो इस बात को लेकर के आप खुश हो सकते हो। नेक्स्ट दीपक नाइट्रेट हमारा स्टार शेयर है, लेकिन ऑब्वियसली ऊपर से काफी नीचे आ चुका है, 6-7% की करेक्शन हो चुकी है, 41% स्टिल हमारा प्रॉफिट है, स्टॉप लॉस अभी भी काफी दूर है, सो कोई टेंशन की बात नहीं है। Next up is Reliance Industries, थोड़ा बहुत चला, जी हाँ थोड़ा बहुत चला, जिसमें हम लॉस में बैठे थे, अब वहां पे तकरीबन पौने तीन परसेंट के प्रॉफिट पे हम आ गए हैं एंड राइट नाउ ये थोड़ा कंफर्ट हमको दे रहा है। सो रिलायंस एकदम अच्छा शेयर है, इसके साथ बैठे हैं हम लोग। कोफोर्ज 13% का प्रॉफिट वेल एंड गुड। विनती ऊपर नीचे हो रहा है बट स्टिल हमारी एंट्री इतनी सॉलिड है कि हम अभी भी लॉसेस में नहीं है। We are still making about 4.72% here, which is very good. Honeywell Automation we are making 40%. ये जरूर बढ़ा नहीं, I was expecting कि ये तेजी से बढ़ जाएगा बट ये उतनी तेजी से बढ़ा नहीं। क्लियर है? तो यहाँ पे भी मुझे ऐसा लगता है कि यस, आपको यहाँ पे भी, अ, हनीवेल ऑटोमेशन अच्छा प्रॉफिट अभी भी दे रहा है। Atul it is giving 9.41% here which is good, बने रहिए, पैसे बनेंगे। ब्रिटानिया में वी आर मेकिंग 6%, थोड़ा बहुत बढ़ा है ये भी। जेबी केमिकल 7% थोड़ा घटा है ये। आरती ड्रग्स, अ, सर वहीं पे है, कहीं कहीं गया नहीं। बट इसके अलावा ट्रेंट में हमें अब नुकसान होना शुरू हो गया है। ट्रेंट में 1.49% का नुकसान है, लेकिन हमारा स्टॉप लॉस 570 है, तो काफी दूर है, डर नहीं लग रहा उस बात को लेकर के। अबॉट इंडिया में we are making nothing, we are actually, we have just entered और उसी भाव पे है, तो कोई डर नहीं है। एंड अगेन अबॉट इंडिया एक शानदार कंपनी है, डर लगने वाली कोई बात नहीं है। इसको हमने स्टॉक्स पर चर्चा में भी कवर किया था, तो वो जरूर आपको देखना चाहिए to know more about this company. अच्छी कंपनी है, आराम से लेकर के बैठे। अस्ट्राजेनेका फार्मा 6.62% का नुकसान है, इसमें दम दम करके गिरावट आई। अभी ये करीब थर्टी थ्री नाइनटी वन, सॉरी ये 3700 के आसपास में अभी करंटली ये है। हमने इसको लगभग 4000 में खरीद लिया था, तो इसमें देखेंगे अपने कि इसको क्या एवरेज करना चाहिए क्या एक पॉइंट के बाद में, बट अभी के लिए मुझे नहीं लगता कि कोई डर है, आराम से बैठे रहिए। पीआई इंडस्ट्रीज अगेन इसको हमने 2 हफ्ते पहले शायद लिया था, इसमें हम लोगों को 3% का नुकसान हो रहा है। ओवरऑल अगर हम देखें तो हमारा मॉडल पोर्टफोलियो 6 लाख से 6,36,000 पे पहुंचा है, 6% का हमारे यहाँ पे प्रॉफिट है। फिलहाल आप देख पा रहे हैं कि हमारा प्रॉफिट थोड़ा सा गिरा है, पहले से हम लगभग 650 के आसपास पहुंच गए थे, वहां से ये 636 पे आ गया है। सो डेफिनेटली एक फॉल है, एक्सेप्टेड है, बट फिर भी एक उछलते कूदते बाजार में अगर आप एक कंफर्टेबल प्रॉफिट पे बैठे हैं तो मेरे हिसाब से डरने वाली कोई बात नहीं है। अभी के लिए I am happy कि हम जहां पे भी हैं अच्छा चल रहा है। बात बाकी आप लोग जनता जनार्दन है, अपनी राय आप जरूर से रखें फीडबैक में, ताकि मुझे भी पता चले कि ओके क्या क्या चीजें यहाँ पे हम बदल सकते हैं।
हाँ, डेफिनेटली पुकार आएगी इस बात को लेकर के कि सर प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए। सो प्रॉफिट बुकिंग को लेकर के चलो मैं एक बात आपको क्लियर कर देता हूं, अभी ही क्लियर कर रहा हूं, आज बोल रहा हूं कि हनीवेल ऑटोमेशन को मंडे को जिस भी प्राइस पे हनीवेल ऑटोमेशन ओपन होता है उस पर हम सेल कर देंगे, ठीक है। ये किस लिए कर रहे हैं, क्योंकि सर अब मुझे ऐसा लग रहा है थोड़ा कैश और हाथ में हो जाए तो मजा आ जाए। सो इसलिए Honeywell Automation is our star performer as of now and ये थोड़ा सिक्लिकल नेचर का भी है। एक बार हनीवेल ऑटोमेशन का प्रॉफिट बुक करेंगे, we have just one share, मैं आधा बेच ही नहीं सकता इसको, सो इसको पूरा बुक करेंगे। We are selling Honeywell Automation. ये मैं आपको अब भी, अ, रिकमेंडेशन एक तरह से बोल सकता हूं, मॉडल पोर्टफोलियो के तौर पे दे रहा हूं, ध्यान रखिएगा। ये इसलिए किया जा रहा है ताकि हमारे पास लगभग चालीस हजार का, अ, प्रॉफिट आ जाए या चालीस हजार का कैश आ जाए एक्चुअल में हाथ में। So this is what we are going to do. There is one selling recommendation as of now कि हनीवेल ऑटोमेशन में प्रॉफिट बुक करेंगे, क्लियर है। और ये अभी अभी सोचा है मैंने, मैंने प्लान भी नहीं किया था, पर अब मुझे ऐसा लग रहा है कि चलो ना ये भी काम करके देखते हैं। अगेन इसमें आप अपनी राय रख सकते हैं, लेकिन मैंने अनाउंस कर दिया है कि कल मंडे को खुलते वक्त ओपन में इसको बेचेंगे, तो बेच तो हम रहे हैं, हंड्रेड परसेंट है, बट अगर आपको ये लगता है ये डिसीजन गलत है या सही है, आप अपनी राय जरूर रखिए, ठीक है, ताकि नेक्स्ट टाइम तो कम से कम हम इस तरह की कोई हरकतें ना करें, ठीक है। सो ये हुआ अपना मॉडल पोर्टफोलियो का हिसाब किताब। अब अपने आते हैं अपने मॉडल पोर्टफोलियो में, में ही नेक्स्ट जो बात है वो है प्रोस्पेक्ट्स के बारे में कि अगले हफ्ते भैया क्या खरीदें। तो देखो अगले हफ्ते के लिए सच बताऊं तो अभी मैं श्योर नहीं हूं। क्यों श्योर नहीं हूं? क्योंकि मार्केट एक अलग तरह की हरकत करके गया फ्राइडे को, इनफैक्ट पूरे हफ्ते में। सो ऐसे में मार्केट क्या यहां से और गिरेगा या फिर मैं संभल जाएगा, तेज हो जाएगा, अब कुछ समझ में नहीं आएगा। अभी वेट करते हैं। We have a lot of cash, correct. Monday को और हमारे पास कुछ तीस एक हजार चालीस हजार रुपए तो आ ही जाएंगे। तो ऐसे में we will still have a lot of cash जो हमें एक बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन में डालता है। सो यस, हम अगले हफ्ते ही जानेंगे कि कैसे क्या खरीदना है। अब इसके लिए आपको कैसे पता चलेगा, अपडेट कैसे मिलेगा, तो मैं जिस भी दिन कोई भी बाइंग होने वाली होगी उसके एक दिन पहले यूट्यूब स्टोरी डाल दूंगा, एक दिन पहले। जैसे कि अगर मान लो मुझे थर्सडे को कुछ खरीदना है या थर्सडे को मॉडल में कुछ डालना है, तो मैं आपको वेंसडे को यूट्यूब स्टोरी पे जरूर मिल जाऊंगा और आपको बताऊंगा क्या हमारे पोर्टफोलियो में इंक्लूड होने वाला है। ये हर रोज नहीं होगा, ये सिर्फ इस हफ्ते के लिए हो रहा है बिकॉज मार्केट बहुत वॉलेटाइल है। मुझे खुद को नहीं पता किसके भाव आ जाएंगे, कौन सी अपॉर्चुनिटी कब आ जाए। जैसे बायोकॉन है, बायोकॉन दस बारह परसेंट गिरा फ्राइडे के दिन, वो एकदम से सडन अपॉर्चुनिटी थी, कोई प्लान ही नहीं था बायोकॉन में जाने का, एंड सडनली वो मैंने अपने पोर्टफोलियो में तो ले लिया, लेकिन मॉडल में मैं बिना बोले ले नहीं सकता। सो ये सडन मूवमेंट्स के लिए कुछ कर नहीं सकते, ये लिमिटेशन है अपने इस मॉडल की, लेकिन स्टिल कोई दिक्कत नहीं, एक अपॉर्चुनिटी हाथ से गई, दैट डज नॉट मीन कि हम बायोकॉन को अब नहीं ले सकते, we can still buy Biocon. तो बायोकॉन पे भी मेरी जो भी चर्चा होगी, मुझे लेना है मॉडल पोर्टफोलियो में कि नहीं, यूट्यूब स्टोरी में आपको सब मिल जाएगा, आप उसके लिए निश्चिंत रहें, ठीक है। सो ये है अपने मॉडल पोर्टफोलियो में एक हल्की सी और नई एडिशन की यूट्यूब स्टोरी के थ्रू आपको इंटीमेट किया जाएगा जरूर से, so that you get to know कि यहाँ पे हमें किस तरह की अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। इसके अलावा हमारे अब रिप्लाईज टू कमेंट जो हमारा थर्ड सेक्शन है उसके ऊपर मैं बात करते हैं और गजब गजब के आपके कमेंट्स आ रहे हैं। लास्ट वीक के वीडियो में तो देखो आपने ज्यादातर अपने स्टॉक्स की ही फरमाइश रखी थी कि कौन से शेयर को कवर करना है, कौन से को नहीं करना।
मैंने लगभग आपकी फरमाइश पे सात बेस्ट स्टॉक्स निकाले थे, जिसमें एक वीडियो बन चुका है और चैनल पे आया हुआ है, आपने नहीं देखा है तो वो जरूर देखिएगा। बट फिलहाल उसके बावजूद और जो फीडबैक थे या फिर आपकी कोई मन की बात थी वो आपने जो लिखी है उस पर मैं अपने रिप्लाई जरूर देता हूँ। सबसे पहले मानवी का यहाँ पे एक मैसेज है जिसमें मुझे लग रहा है ये सी एफ ए लेवल वन की स्टूडेंट है, वीडियोस देख रही है, उनको अच्छा लग रहा है। Thank you so much for being so grateful about it. And S B I card पे आपने अपना चर्चा किया था, एस बी आई कार्ड्स मैंने इसलिए कवर नहीं किया या फिर प्राइस नहीं बताया क्योंकि एस बी आई कार्ड्स ज़्यादा टाइम हुआ नहीं इसको आए, तो मैं इसको क्वांटिटेटिवली डिटरमाइन नहीं कर सकता कि इसकी मूवमेंट किस हद तक जा सकती है, इसलिए एसबीआई कार्ड फिलहाल मेरे क्वांटिटेटिव मॉडल के स्कोप की बहुत बाहर है, I can not comment on it. So ऐसे में कोई भी अब बर्गर किंग ले लो, एसबीआई कार्ड ले लो, ठीक है, मझगांव डॉक ले लो, जिनके भी आईपीओ रिसेंटली आए हैं उन पर मैं कमेंट शायद ना कर पाऊँ, आईआरसीटीसी इंक्लूडेड। इसके अलावा आईपीओ का क्या, भाई राकेश भाई साहब आपका जवाब आपको मिल गया। आईपीओज में देखो पहला लंबा पैसा नहीं बन सकता एंड दूसरा मैं मॉडल पोर्टफोलियो में डालूं कैसे, क्योंकि मैं ये कैसे अज्यूम कर लूं कि हमें आईपीओ मिल ही जाएगा। आमतौर पे आईपीओ देखो मेरे तो नहीं लग रहे, अगर मैं लगाता भी हूं तो, और फैमिली भी अगर लगा रही है तो नहीं लग रहे आईपीओ, तो ऐसे में आईपीओ मॉडल पोर्टफोलियो में तो कभी भी हिस्सा नहीं बन सकता। दूसरा मैं आमतौर पे एक्साइटेड होता भी नहीं हूं आईपीओ को लेकर के, क्योंकि आईपीओज को स्टडी कैसे करें, बहुत लिमिटेड डेटा है उससे पहले हमारे पास में, सो इसीलिए मैं कोई भी शेयर में जब तक पाँच साल की हिस्ट्री नहीं होती मैं उसको इंक्लूड करने का सोचता नहीं। So yes, IPOs won't be entered into our model portfolio for sure, कम से कम तीन चार साल तक, हंड्रेड परसेंट। कोई भी शेयर का आईपीओ आया तीन चार साल से पहले हम उसको हाथ भी नहीं लगाएंगे। Next up is Gaurav. Gaurav again thanks बोल रहे हैं, यार ये हर बार थैंक्स बोलते हैं, मैं भी आपको थैंक्स बोलता हूं। एंड आप हैशटैग भी बना के रखे हैं स्टॉक्स पर चर्चा, आई रियली लाइक दैट. इसके अलावा आप कल मतलब लास्ट एपिसोड के लिए बोल रहे हैं कि वो अच्छा था, so thank you for liking that episode as well. Next up is Rahul. Rahul ने बोला है कि सर आप मॉडल पोर्टफोलियो में शेयर्स चूज कैसे करते हैं। आपको अगर ये बात जाननी है तो अभी के अभी वीडियो को लाइक करें, जरूर से अभी के अभी लाइक करें। ये सिर्फ राहुल के लिए नहीं है, ये, ये सबके लिए है। अगर आपको जानना है कि किस तरह मैं मॉडल पोर्टफोलियो बनाता हूं, ठीक है, तो लाइक करें और फीडबैक में बता दें कि यस आपको इसके बारे में जानना है, मॉडल पोर्टफोलियो में किस तरह एक शेयर आता है। मैं प्रॉपर पैरामीटर्स आपके साथ शेयर करूंगा, थोड़े बहुत कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स हैं उनको मैं इनडायरेक्टली आपके सामने पेश करूंगा, लेकिन यस इस पे एक स्पेशल एपिसोड बनाऊंगा जिससे आप समझेंगे ओके ये है सीक्रेट मंत्रा कि इनके पास शेयर आते हैं। क्लियर है? आप अगर वो जानकारी जानना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं इस पे एक स्पेशल एपिसोड बने, आप कमेंट्स को भर दें, लाइक्स कर दें इस वीडियो पे ताकि मुझ तक आपका मैसेज मिल जाए। क्लियर है? राहुल आपकी रिक्वेस्ट जरूर एंटरटेन की जाएगी, लेकिन उसके लिए आप प्रे करिए कि कम्युनिटी भी इंटरेस्टेड हो ताकि हम इसके ऊपर में एक स्पेशल एपिसोड जरूर बनाएं। सो, थोड़ा सा वेट और करना है राहुल आपको। Next up is Neha. Again ये सारे लोग काफी uh, मैं कह सकता हूँ कंसिस्टेंट है। सो, ऐसा है कि कम्युनिटी के मेंबर्स हैं, मुझे फील होता है, अच्छा लगता है। नेहा भी बहुत कमेंट करती है, उन्होंने भी यही बोला कि सर आप बहुत अच्छा एडुकेट कर रहे हो, सीरीज अच्छी लग रही है, थैंक यू सो मच। मैं और खुश होऊंगा नेहा अगर आप और भी कोई फीडबैक दें और इस सीरीज को और बेहतर बनाने में मदद करें। और फिर आए सिद्धार्थ।
सिद्धार्थ, आपने इतनी बार कमेंट किया है कि सर सीजन टू कब आ रहा है, सीजन टू कब आ रहा है। मैं सच बता रहा हूँ सीजन टू की मुझे भी बहुत ज़्यादा अपेक्षा है। मैं खुद चाह रहा हूँ दिल से कि सीजन टू जल्द आए, but just because this series is so engaging, हर हफ्ते इस पर इतनी मेहनत लगती है इस वीडियो को बनाने में कि काफ़ी टाइम उसमें जा रहा है। इसके अलावा मैं थोड़ा सा बिजी हूँ अभी, क्योंकि आप सबको पता है कि, अ, MEPL पे बहुत कुछ डेवलपमेंट्स हो रही है। इसके अलावा हम भी CFA को लेकर के कुछ ज़्यादा ही अभी ध्यान दे रहे हैं, काफ़ी एग्जाम्स भी आ रहे हैं, तो उन सब चीज़ों पे थोड़ा एफर्ट ज़्यादा लग रहा है मेरा। बट येस, ऐसा नहीं है कि हम अपने पेट प्रोजेक्ट को छोड़ देंगे। सीजन टू आएगा, उसके लिए मैं खुद को पहले लायक बना रहा हूं। सीजन वन मुझे पता आपको धमाकेदार लगा था, सीजन टू उससे भी बड़ा धमाका करना है, तो उसके लिए बहुत सारी चीजें पढ़ रहा हूं मैं, कई नई किताबें पढ़ रहा हूं, जिससे मैं ट्राई कर रहा हूं चीजों को रिलेट करके स्टॉक मार्केट पे धमाकेदार कुछ बनाने का। सो तब तक इस सीरीज का पूरा एंजॉयमेंट लीजिए। दो हज़ार इक्कीस में ये सीरीज जरूर आएगी, ये मैं आपको बता देता हूं। और चलो इतना बता देता हूं कि ये सीरीज आ जाएगी बिफोर जून, ठीक है। सो मिड ऑफ टू थाउजेंड ट्वेंटी वन से डेफिनेटली उससे पहले आपके पास ये सीरीज जरूर आएगी, तो उतना इंतजार जरूर कीजिएगा। सीजन नंबर टू डेफिनेटली आपके लिए आ रहा है और बहुत ही दमदार सीजन आएगा फॉर श्योर, ठीक है। तो अभी के लिए ये थे अपने सारे टॉप कमेंट्स जिसके ऊपर मैं मेरे रिप्लाईज गए हैं। आप बताइएगा कि आपको इन सब रिप्लाईज कैसे लगे। इसके अलावा वीडियो पे अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। सो अगले एपिसोड होगा एपिसोड नंबर चौदह, जिसमें, अ, मैं आपको मिलूंगा thirty first of January, technically the end of January. तब मैं आपको मिलूंगा और उस समय और चर्चा करेंगे कि हमारा मॉडल पोर्टफोलियो क्या हरकतें कर रहा है, हम कहाँ पहुंचे वगैरह वगैरह। एंड आई थिंक इतनी देर से, अ, कॉशन मोड एक्टिवेटेड था क्या, शायद अभी तक एक्टिवेटेड है, तो कोई बात नहीं। लेकिन इस वीडियो को जरूर से लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिएगा अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लग रहे हैं। जितने जगह मैंने फीडबैक मांगे प्लीज फीडबैक दीजिएगा, उससे हमें इस सीरीज को एक नया डायरेक्शन देने में मदद मिलेगी। सो दैट इज इट आज के लिए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। मिलते हैं अगले हफ्ते, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, सीखते रहें एंड एट द एंड तरक्की भी जरूर करें। That's it, I see you then, bye bye, जय हिंद।